Hey guys, welcome to my YouTube channel UNIPEAK। आज का हमारा टॉपिक है एसिड रेन। तो एसिड रेन होता क्या है, तो पहला पॉइंट पढ़ते हैं हम। Gases like sulfur, nitrogen reacts with water vapor present in the environment to form a sulfuric acid और nitric acid. ठीक है, अब हमें पता है कुछ गैसेस हैं सल्फर और नाइट्रोजन जो कि वाटर वेपर के साथ रिएक्ट होती है, जो भी हमारे एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है, तो वो सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड बनाती है। और ये जो oxides sulphuric acid nitric acid बहुत ही ज़्यादा क्या होते हैं, एसिडिक होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, पानी के साथ जब एसिड मिलता है, ठीक है, एसिड बन जाता है घुल के, ठीक है, एलिमेंट्स के साथ वाटर जब मिल जाता है तो एसिड फॉर्म होता है, उसको रेन जब होती है तो उसको एसिड रेन कहा जाता है। जो acidic acids drop down with acid water, acid जो निकलता है वो रेन वाटर के साथ ही निकलता है, क्योंकि एटमॉस्फेयर में ही ये सारी गैसेस एसिड प्रेजेंट है। ठीक है, जब बारिश होगी तो ये एसिड उसके साथ मिल जाएगा, तो ये रेन क्या होगी, एसिडिक हो जाएगी, इसलिए इसका नाम एसिड रेन रखा गया। ठीक है, तो एसिड रेन जो होता है can be harmful for living beings and also for non living beings. तो एसिड दोनों को हार्मफुल होता है, लिविंग और नॉन लिविंग बींग्स को। लिविंग बींग्स में क्या क्या हो सकता है कि हमारे क्या होता है, स्किन प्रॉब्लम्स हो सकती हैं हमें, ठीक है, ऐसा। और नॉन लिविंग बींग्स जैसे हमारे मॉन्यूमेंट्स है, जैसे फर्स्ट जो ताजमहल है वो करोड़ होता जा रहा है, ठीक है, जो एसिड रेन है वो करोड़ कर रहा है आउटर सरफेस जो भी है बिल्डिंग का बाहर का एरिया, उसको भी करोड़ कर रहा है। ताजमहल बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, ये पेल हो रहा है day by day because of acid rain, क्योंकि जो भी एग्जॉस्ट होता है, जो भी धुआं वगैरह होता है, वो क्या होता है, उससे गैसेस में जैसे सल्फर नाइट्रोजन जो होगा वो पानी के साथ रिएक्ट होके सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड बनाएगा, जो कि पानी के साथ आके क्या होगा, रेन को एसिडिक कर देगा, इसलिए एसिडिक रेन की वजह से ये सारी चीज़ें होती हैं। तो I hope आपको एसिड रेन से रिलेटेड सारी बेसिक जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। Thank you for watching it.